Welcome to Dharma Live और मैं हूं आपके साथ चेतना। अगर आप पहली बार ट्यून इन कर रहे हैं हमारे इस tarot सेशन में तो मैं जल्दी से आपको बता दूं कि ये बहुत ही खास tarot सेशन है आपके लिए। आपकी वीकली tarot गाइडेंस जो है वो मैं आपके लिए इस वक्त लेकर आई हूँ। और देखिए, करियर जो है वो हम सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बचपन से इसके लिए पढ़ाई करते हैं, हमेशा ही इसके लिए इतनी सारी मेहनत मशक्क़त करते हैं कि अच्छा पैकेज मिले, अच्छी जगह रिकॉग्निशन मिले, फेमस हो, काम करें बहुत बढ़िया जगह पर और अच्छी कंपनी के साथ काम करें। लेकिन उसके लिए कई सारे डिसीजंस जो है ना उनको लेकर हम कई बार थोड़ा सा घबरा जाते हैं या फिर हमारे मन में शंका जो है वो रहती है, डाउट रहता है। ऐसे में अगर आपके दिमाग में ऐसा कोई भी डाउट जो है वो चल रहा है अपने करियर को लेकर तो ये रीडिंग आपकी बहुत मदद कर सकती है। ये रीडिंग बहुत खास इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पर आपको अपने हिसाब से अपना डिसीजन जो है उसे चुनने का मौका मिलता है। कैसे, ये मैं जल्दी से आपको बता देती हूँ। अगर आप ऑलरेडी पहले ट्यून इन कर चुके हैं तो आप जानते हैं कि आपको क्या करना है। मेरे पास है यहाँ पर तीन स्टोन्स। सबसे पहला स्टोन जो है ये है Black Tourmaline, जो कि आपको देता है प्रोटेक्शन फ्रॉम नेगेटिविटी। दूसरा स्टोन जो है मेरे पास वो है Clear Quartz, जो कि लाता है क्लैरिटी ऑफ माइंड। और तीसरा स्टोन जो है मेरे पास वो है पिंक क्वार्ट्ज या फिर Rose Quartz, जो कि लाता है success and creativity along with love. तो ऐसे में इन तीनों स्टोन्स में से जो भी स्टोन आपको पसंद आता है उसी से जुड़ी हुई रीडिंग बन जाती है आपकी रीडिंग। अगर आप चुनते हैं क्रिस्टल नंबर वन यानी कि Black Tourmaline तो पाइल नंबर वन है आपकी रीडिंग। अगर आपको पसंद आता है क्रिस्टल नंबर टू तो फिर पाइल टू है आपकी रीडिंग। और अगर आपको पसंद आता है क्रिस्टल नंबर थ्री तो पाइल थ्री है आपकी रीडिंग। तो सबसे पहले शुरू करते हैं Black Tourmaline यानी कि पाइल नंबर वन से। अगर आपने चुना है Black Tourmaline यानी कि पाइल नंबर वन तो ये है आपकी रीडिंग। अच्छा, ऊपर से सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देती हूँ कि देखिए, life में जो भी डिसीजंस आप लेते हैं, जो कुछ भी आप करते हैं, ये सारे के सारे डिसीजंस आपके अपने लिए होते हैं, ठीक है। ये जो डिसीजंस है um, आपके लिए हमेशा एक ब्राइटर फ्यूचर जो है वो लेकर आते हैं। भले ही अभी आपको लगे कि यार समझ नहीं आ रहा है, शायद पहले की चीज़ें बेहतर थी, पहले कोई पुराना डिसीजन ले लिया क्या उसकी वजह से आज मुझे इतनी दिक्कत हो रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी आप सोच रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, वो आपके लिए लेकर आने वाला है कुछ बहुत ही नया, बहुत ही अलग। ना क्या कह रही हूँ मैं, इसके लिए डिटेल में आपकी रीडिंग की तरफ जाती हूँ। This is this very beautiful card of the past, ठीक है। um, इस कार्ड में बहुत ही सिंपली और बहुत ही सीधे तरीके से ये मुझे दिखता है कि आपको जो भी um, काम दिया गया, आपको जो भी अपॉर्चुनिटीज़ जो है मिली, वो अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए सबसे बेहतरीन थी। ये जो अपॉर्चुनिटीज़ थी जब आपको दी गई, आप बहुत खुश भी हुए। In fact this was pretty much like the start of your career, जहां पर आपने बहुत ही हाई नोट पे स्टार्ट किया है इस करियर को। um, ये कार्ड जो है मुझे ये भी बताता है कि बड़े सारे लोग जो हैं जो इस वक्त इस पाइल को देख रहे हैं, um, ये जुड़े हुए हैं या तो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से या फिर uh, किसी न किसी तरीके के आर्किटेक्चरल फील्ड से ये जुड़े हुए हैं। तो अगर स्पेसिफिकली आप इस फील्ड से जुड़े हुए हैं तो फिर ये रीडिंग आपके लिए तो डेफिनेटली है, नहीं भी जुड़े हुए हैं तो भी कोई बात नहीं, um, ये रीडिंग जो है आगे चलकर शायद आपके लिए ज़रूर हो सकती है। अब आगे बढ़ते हैं and let's come towards this particular card, जो कि अभी के जो आपके मन की दशा है उसको दर्शा रहा है। Your present dilemma is being shown in this card, जहां पर ये बहुत ही क्लियरली ये बता रहा है कि देखिए आपके आसपास बड़ी सारी चीज़ें जो है वो ऐसी आई हैं, कई सारे लोग जो ऐसे आए हैं जो आपको थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि आपने पुराने टाइम में जितनी भी चीज़ें, जितनी भी टैलेंट्स, जितने भी स्किल्स बटोरे हैं, रखे हैं, वो सारे के सारे स्किल्स लेकर अब आप सोच रहे हैं कि हमको कहीं आगे बढ़ना चाहिए। But you are also thinking कि यार I am in a very comfortable place, जगह अच्छी है, पैसे ठीक हैं, सब कुछ ही तो सही चल रहा है, तो क्या करूं। मगर फिर भी छोटी छोटी चीज़ें आपके आसपास ऐसी आती रहती हैं जो कि आपको ये बताती हैं कि यार आगे बढ़ जाना बेहतर है, नहीं? तो ऐसे में आगे बढ़ते हैं अगर आप, तो क्या होता है? तो होता है ये, देखिए ये जो कार्ड है, ये जब भी स्टार्टिंग्स की बात आती है ना, तो ये एक बहुत ही अच्छा कार्ड है न्यू स्टार्ट न्यू बिगिनिंग्स के लिए। This is the card specially for career, जो कि मुझे देखना बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि इसका मतलब ये है कि um, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में ये कार्ड दिखा देती हूँ कि यहाँ पर ये दिख रहा है कि एक आदमी जो है um, वो अपने मैप, अपने प्लान्स पर काम कर रहा है और उसके आसपास there is a particular building, right? और ये जो बिल्डिंग है ये पीछे से ऑलरेडी बनी हुई है, मगर अभी पूरी तरह नहीं बनी है। Um, एक स्ट्रक्चर जो है वो तैयार है, there are turrets, you know, लंबी लंबी खंबे जो है वो सारे के सारे बनाए हुए हैं, एरिया जो है वो मापा हुआ है, मगर अभी और भी प्लान्स जो चल रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि आपके पास आपकी प्लानिंग जो है वो भी है, आपने अपने लिए एक सॉलिड बेस जो है वो भी बना लिया है। तो ऐसे में अगर आप सोच रहे हैं कि अपने करियर में जहां पर भी आप हैं, जिस भी जगह पर आप हैं, उसके स्किल्स को बटोर कर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, then you have a go from the universe. अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आपके पास बनाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही खूबसूरत कुछ जो है वो रहेगा, तो उससे पीछे मत हटिएगा। तो ये थी आपकी रीडिंग अगर आपने चुना है पाइल नंबर वन। अगर आपने चुना है पाइल नंबर टू, तो आइए अब आपकी रीडिंग बताते हैं। अगर आपने चुना है Clear Quartz यानी कि पाइल नंबर टू, तो ये है आपकी रीडिंग। और ऊपर से देखकर सबसे पहले तो मैं आपको ये बता सकती हूँ कि अगर आप उन लोगों में से हैं जो कि घर बनाने का सोच रहे हैं, अगर आप उन लोगों में से हैं जो कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं, खासकर अगर आप ये सोच रहे हैं कि um, कहीं एक जगह किसी you know specially legal जगह पर अगर आपको जाने की ज़रूरत पड़ रही है कुछ लेने के लिए, कुछ पाने के लिए, um, ये लोन भी हो सकता है, क्योंकि majorly what I see is probably a property loan और something that is equivalent to that. Maybe अपने business को आगे बढ़ाने के लिए आप लोन लेना चाहते हैं, तो फिर आपको एक छोटी सी वार्निंग जो है वो दी जा रही है कि थोड़ा सा इंतजार कीजिए और उसके बाद आपको सही डायरेक्शन, सही लोग और सही गाइडेंस जो है वो मिल जाएगी। While that is one of the first things that comes through from the reading. अब शुरुआत जो है वो करते हैं यहाँ से। This is your first card, okay? ये जो फर्स्ट कार्ड है इसके अंदर बहुत ही क्लियरली मुझे ये दिख रहा है कि आपके पुराने डिसीजंस जो हैं वो बहुत दिल से रहे हैं। You are someone जो हमेशा अपने दिल की सुनते हैं, समवन who always thinks कि you know हाँ ठीक है, प्रॉफिट सारी चीज़ें तो आती रहेंगी, मगर उससे बिल्कुल पहले I need to ensure that I am mentally happy, emotionally happy. अगर um, ऐसी चीज़ें जो है वो आपने नहीं सोची थी, पर बावजूद इसके जो वर्क अपॉर्चुनिटी जो आप ले रहे हैं, जो आपने ली इन the past, जिस पे आप काम कर रहे हैं अभी, वो एग्जैक्टली वही है। It is giving you the best time ever. And I tell you what, ये जो है, जो अपॉर्चुनिटी जिसके अंदर आप हैं अभी, है जो अपॉर्चुनिटी आपने ली थी अपने लिए, ये बिल्कुल सही अपॉर्चुनिटी ली थी, क्योंकि this was also guided to you, this was heavenly guided to you, the universe brought this opportunity to you. और आप जो ये कर रहे हैं ये आपके लिए यूनिवर्स से जुड़ने का एक बहुत अच्छा मौका है। I believe यहाँ पर ये भी हो सकता है कि कई सारे लोग जो है वो अपना छोटा business जो है वो शुरू करा हो उन्होंने, आपका स्मॉल business जो है वो बहुत अच्छे से स्टेडिली ग्रो करा हो। साथ ही साथ जो है अगर आप कोई इन्फ्लुएंसर हैं जो कि मुझे देख रहे हैं, then this is a kudos from the universe telling you आपने बिल्कुल सही रास्ता जो है वो चुना है। Now getting back to this, this is your present card. ये प्रेजेंट कार्ड जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। प्रेजेंट कार्ड जो है वो ये बता रहा है कि आपकी कई सारी इच्छाएं जो है वो इस वक्त हो रही हैं। अच्छा, जनरली ये जो कार्ड है ना ये मेरे पास लव रीडिंग्स जो है उनमें आता है तो मैं बहुत खुश होती हूँ, बट करियर रीडिंग्स में जब भी मेरे पास आता है तो इसका मतलब बहुत ही सिंपल होता है कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो एक घर जो है उसे ढूंढ रहे हैं या एक स्टेबिलिटी जो है उसे ढूंढ रहे हैं। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं इस पर्टिकुलर job से आगे बढ़ूं या ना बढ़ूं, कुछ करूं या ना करूं, if that is your dilemma, तो आपका आंसर ये है कि नहीं, आपको कहीं बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं आगे देखने की ज़रूरत नहीं है। जहां पर आप हैं वो आपकी परफेक्ट जगह है, यहीं पर आपको सब कुछ मिलेगा। If there some kind of a change that you are looking for, because there is also number five which is a number for change. अगर आप किसी तरीके का चेंज जो है वो ढूंढ रहे हैं, अगर आप अपने लिए प्रमोशन ढूंढ रहे थे, चेंज ऑफ रोल ढूंढ रहे थे, इंक्रीमेंट ढूंढ रहे थे, तो फिर ये जगह आपके लिए परफेक्ट है और यहाँ पर आपको वो चीज़ ज़रूर मिलेगी। उस चीज़ का आप जो है ज़्यादा डाउट मत रखिए, उस चीज़ पर ज़्यादा आप सोचिए मत। Those things will come to you, they take a little bit of time, लेकिन जब वो आएंगी तो वो ऐसे करके आ जाएंगी। अब उसके बाद बढ़ते हैं हम आगे, जहाँ पर this is the card which is for the future. और ये कार्ड जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, specially when you are trying to figure out some kind of a new contract. तो ऐसा हो सकता है कि आप जिन भी चीज़ों के लिए, चाहे वो आपका इंक्रीमेंट है, प्रमोशन है या फिर आगे बढ़ने का, जैसी मर्जी, जिस भी चीज़ के लिए आप ये सवाल जो है वो पूछ रहे हैं, ये रीडिंग जो है वो देख रहे हैं, उसमें ये बहुत ज़रूरी है कि आप समझें कि आपको कुछ चीज़ें जो हैं, कुछ नेगोशिएशंस जो हैं वो करने पड़ेंगे। Yes, very important for you कि आपको अपनी कंपनी के साथ, क्लाइंट्स के साथ, पार्टनर के साथ कुछ नेगोशिएशंस जो है वो करने पड़ सकते हैं। वो नेगोशिएशंस आपके लिए अच्छे ही होंगे, but still take some time, थोड़ा सा डेलिबरेट कीजिए इन चीज़ों को। खासकर आपके लिए नवंबर मंथ जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा इन नेगोशिएशंस के लिए, because it will set a tune कि आने वाले समय में आपका जो प्रॉफिट है वो किस तरीके से डिवाइड होगा, आपका जो business है, पोजीशन है वो किस तरीके से ग्रो करेगी, राइट? तो उन चीज़ों का ध्यान रखकर ही आप आगे बढ़ें, यही आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो अगर आपने चुना था पाइल टू तो ये थी आपकी रीडिंग। अब चलते हैं पाइल नंबर थ्री की तरफ।
अगर आपने चुना है Rose Quartz यानी कि पाइल नंबर थ्री, तो ये है आपकी रीडिंग। um, सबसे पहले तो ऊपर ऊपर से मैं आपको ये चीज़ बता देती हूँ कि देखिए आपकी तरफ आने वाले हैं कई सारे मौके, मगर अपने मौकों को थोड़ा सा अपने हिसाब से चुनकर, अपने हिसाब से मेजर करके उसके बाद ही आप आगे बढ़िएगा, तभी आप अपने लिए बेस्ट प्रॉफिट जो है, सबसे अच्छा लाभ जो है वो चुन सकते हैं। Now coming to your reading, सबसे पहले तो शुरुआत करेंगे हम इससे। I want to say that all of the people who've chosen this particular reading are very smart workers. हाँ, um, मैं हमेशा से पर्सनली भी ये चीज़ मानती हूँ कि हमें स्मार्ट वर्क करना चाहिए। हार्ड वर्क जो है वो हर कोई कर सकता है, मगर स्मार्ट वर्क बहुत कम लोगों को करना आता है। जो स्मार्ट वर्क करते हैं वो बहुत आगे जाते हैं। So you one of those people who definitely have that in for you. So really really awesome for you guys. Um, कई सारी छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज को कैसे आपको बहुत बड़ा बनाना है या बहुत अच्छे से जानते हैं। And you know there is a reason why those small opportunities have been given to you. ये जो मौके आपकी तरफ भेजे गए हैं, like a little phone call that you knew, जिससे बाद में आपको बहुत मौका जो है, बहुत अच्छा फ़ायदा जो है वो मिलेगा, या फिर एक लिटिल अपॉर्चुनिटी, एक छोटा सा कोलैबोरेशन जो कि आपने करा, कोई छोटा क्लाइंट जिसको आपने पकड़ा क्योंकि आपको पता था कि ये क्लाइंट आगे चलकर बहुत बड़ा बनेगा। ये सारी चीज़ें, गुड इन्वेस्टमेंट रेट्स जो है, ये सारी की सारी चीज़ें आपके लिए खास आती हैं, राइट। तो जहाँ पर ये एक चीज़ जो आपके पास्ट में रही है, let us begin with that कि इसी ने आपके लिए ये जज करा है कि आप अब कैसे बनेंगे। अब आप जो है, क्या हो गया है ना कि पास्ट में maybe because you were young, you were fresh, तो उस टाइम पर कोई फिल्टर नहीं था आपके दिमाग में। तो while I believe that filters are a great thing, I also believe कि फिल्टर्स जो है ना वो आगे चल के हमें थोड़ा सा परेशान इसलिए कर देते हैं क्योंकि ना उन फिल्टर्स की वजह से हम हर चीज़ को जज करने लग जाते हैं। We don't we are not open enough to the flow of things that are coming through, और वही जो है आगे चलकर थोड़ा सा परेशान करता है हमें। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। इस वक्त you are sitting on a lot of knowledge. आप जो है अपनी तरफ से बड़ा सारा ज्ञान जो है उसको लेकर बैठे हैं, बड़े सारे एक्सपीरियंस जो है उसको लेकर बैठे हैं, बड़ी सारी चीज़ें जो है उसको लेकर बैठे हैं, and now you are noting down all the things that are helping you out. आपने अपने दिमाग में एक प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट बना ली है। These are the things, और this is the kind of behaviour, this is the kind of investment that helps me, and this is the kind of thing और बिहेवियर investment that doesn't help me. ये जो दो प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट आपने बना ली है ना, पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स की लिस्ट जो एक आपने बना ली है, इसकी वजह से कई सारी आने वाली चीजें जो है ना वो आपकी तरफ आते आते थोड़ा सा रुक गई हैं। तो अगर आप थोड़ा सा स्टैग्नेंट फील कर रहे हैं, थोड़ा सा ऐसे डार्कनेस में फील कर रहे हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन में फील कर रहे हैं, वो इसीलिए है क्योंकि आप सिर्फ अपनी प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट, पॉजिटिव और नेगेटिव की लिस्ट को लेकर ही काम कर रहे हैं। बट मेरे दोस्त, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगी कि लिस्ट जो है ना वो सारी चीज़ें नहीं होती हैं। life में बड़ी सारी अलग अलग चीज़ें जो है वो भी आती हैं जो कि आपकी हेल्प कर सकती हैं इन मूविंग फॉरवर्ड।
तो ऐसे में ये देखिए, आपकी तरफ कई सारे मौके जो है वो आने वाले हैं। ये मौके जो है आपको बहुत प्यार से दिए जाएंगे, डिवाइनली गाइडेड होंगे। इन मौकों को ऑफ कोर्स आपको चुनना पड़ेगा। You will have to ensure कि यहाँ पर आपकी पॉजिटिव और नेगेटिव की लिस्ट जो है ना वो काम ना करे, बल्कि आपका इंट्यूशन जो है वो थोड़ा सा काम करे। आप जिस पोजीशन पर हैं, आप जहाँ पर हैं, वहां से आप चीज़ों को सुने, समझें, देखें, परखें, उसके बाद ही आप आगे बढ़ें और फिर जो मौका आपको सबसे सही लगता है उसी की तरफ आप जाएं, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा पॉजिटिव एंड नेगेटिव इतना ही होता है, ठीक है, वो आपके लिमिटेड life एक्सपीरियंस से है, but the universe may have something absolutely different for you. तो उस प्लान को थोड़ा सा समझें और उसके बाद ही आगे बढ़ें। तो अगर आपने चुना था पाइल नंबर थ्री तो ये थी आपकी रीडिंग। अब कौन सा पाइल चुना आपने मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए और कैसी लगी आपको अपनी रीडिंग ये भी बताइएगा। इसके साथ ही लव को लेकर भी मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ आपके इस हफ्ते की गाइडेंस। उसको जानने के लिए और देखने के लिए बने रहिए Dharma Live के साथ।